Hello everyone, I am Priyanka Mishra. Welcome back my YouTube channel. Students, आज हम class 6 vasant से चैप्टर नंबर 8, जिसका शीर्षक है टिकट अलबम, इसके MCQ क्वेश्चंस देखेंगे। MCQ क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले इस पाठ के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। इसके जो लेखक हैं उनका नाम सुंदरा रामस्वामी जी है। इस पाठ में दो बालक हैं, राजप्पा और नागराजन। दोनों ही क्या है, सहपाठी हैं, एक साथ पढ़ते हैं। राजप्पा के पास एक डाक टिकटों का एक सुंदर एल्बम था। उसके, उसे देखने के लिए, उसके देखने के लिए लड़कों की लाइन लगी रहती थी और लड़के उसकी लड़-, तारीफ भी बहुत करते थे। परंतु जब से नागराजन के मामा ने सिंगापुर से उसे एक एल्बम भेजा था, तब से राजप्पा को, राजप्पा के एल्बम को देखने के लिए कोई नहीं आता था। सब नागराजन के एल्बम को ही देखते थे। तो चलिए देखते हैं इसके MCQ क्वेश्चंस। क्वेश्चन फर्स्ट है, राजप्पा कामाक्षी की किस बात पर कुड़ गया? इसके ऑप्शन है, कुड़ गया मतलब चिढ़ गया। तो इसके ऑप्शन है ए कि तुम्हारा एल्बम पुराना है, बी तुम्हारा एल्बम कीमती नहीं है, सी भैया का एल्बम सुंदर है, डी भैया तुम्हें एल्बम नहीं दिखाएँगे। अब कामाक्षी कौन थी? कामाक्षी जो है नागराजन की बहन थी। तो उसने क्या कहा उससे, वो राजप्पा से, कि भैया का जो एल्बम है वो तुमसे ज़्यादा सुंदर है, इसलिए वो राजप्पा जो है इस बात पर कुड़ गया था। तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन सी, भैया का एल्बम सुंदर है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूट फूट कर रोना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसके ऑप्शन से ए जोर से रोना, बी आराम से रोना, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो फूट फूट कर रोने का अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है जोर से रोना। तो ऑप्शन ए राइट है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागराजन को एल्बम किसने भिजवाया था? इसके ऑप्शन से ए उसके ताऊ ने, बी उसके चाचा ने, सी उसके मामा जी ने, डी उसके दादाजी ने। तो नागराजन को एल्बम किसने भिजवाया था? नागराजन को एल्बम जो है उसके मामा जी ने भिजवाया था। तो ऑप्शन सी क्या होगा? राइट होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, राजप्पा ने नागराजन का एल्बम कहाँ से उठाया था? इसके ऑप्शन से ए मेज के ऊपर से, बी अलमारी से, सी कार्निश से, डी मेज की दराज से। राजप्पा नागराजन से मिलने जाता है तो नागराजन तो शहर से बाहर जाता है, तो उसको कहाँ पे मिलती है उसकी एल्बम? उसकी एल्बम मिलती है मेज की दराज से। तो राइट ऑप्शन, राइट ऑप्शन क्या है? डी।
देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजप्पा के अनुसार कौन घमंडी हो गया था? तो इसके ऑप्शन से A Nagarajan, B Sundar, C Parvati, D Pappu. तो राजप्पा को क्या लगता था कि नागराजन के पास एल्बम आ गया है तो वो क्या हो गया है, ज़्यादा घमंडी हो गया है। तो ऑप्शन ए क्या होगा, राइट होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागराजन को लड़के क्यों घेरे रहते थे? इसके ऑप्शन से ए वो अच्छे अच्छे चुटकुले सुनाता था, बी उसके पास सुंदर खिलौने थे, सी उसके पास काफ़ी मिठाई थी, डी उसके पास टिकट एल्बम था। तो नागराजन को लड़के क्यों घेरे रहते थे? उसके टिकट एल्बम को देखने के लिए। तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन डी राइट है कि उसके पास टिकट एल्बम था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागराजन के एल्बम में के खोने की खबर राजप्पा के पास कौन लेकर आया? तो इसके ऑप्शन से A Krishnan, B Nagarajan, C Appu, D Kamakshi. तो नागराजन के एल्बम की खबर कौन लेके आया था खोने की? सी अपू, अपू लेकर आया था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिकट जमा करने वाले सारे लड़कों के चक्कर कौन लगाता था? इसके ऑप्शन से A Rajappa, B Nagarajan, C Pappu, D Appu. तो टिकट के लिए चारों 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 तरफ कौन घुमा करता था? ऑप्शन ए राजप्पा। वो बड़ी मेहनत से उसने वो टिकट सारे जमा किए थे अपने एल्बम में। तो ऑप्शन ए क्या होगा? राइट होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागराजन का एल्बम किसने चुराया था? इसके ऑप्शन से ए पार्वती ने, बी उसके मित्र ने, सी राजप्पा ने, डी किसी पड़ोसी ने। तो नागराजन का एल्बम किसने चुराया था? नागराज का एल्बम जो है, नागराजन का एल्बम राजप्पा ने चुराया था, क्योंकि उसके एल्बम को कोई नहीं देख रहा था, इसी ईर्ष्या से उसने नागराजन का एल्बम चुरा लिया था। तो ऑप्शन सी राइट है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, राजप्पा ने नागराजन का एल्बम कैसे नष्ट किया? इसके ऑप्शन से ए फाड़कर, बी नदी में बहाकर, सी अंगीठी में जलाकर, डी उस पर स्याही बिखराकर। तो राजप्पा ने नागराजन का एल्बम कैसे नष्ट किया था? उसका एल्बम जो है अंगीठी में जलाकर नष्ट कर दिया था। ऑप्शन सी क्या है यहाँ पर? राइट है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, लड़के क्या देखकर खुश होते थे? इसके ऑप्शन है A album, B photo, C ticket, D film. तो लड़के क्या देखकर बहुत खुश होते थे? उसका जो एल्बम था नागराजन का, उसको देखकर बहुत ज़्यादा खुश होते थे। तो ऑप्शन ए क्या होगा? राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागराजन के मामा कहाँ रहते थे? तो इसके ऑप्शन से A Singapore, B Trivandrum, C Dubai, D England. तो वो एल्बम कहाँ से आया था? सिंगापुर से आया था ना। तो नागराजन के मामा कहाँ रहते थे? सिंगापुर में रहते थे। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कृष्णन ने कितने की शर्त लगाई थी?
ए सात रुपए की, बी दस रुपए की, सी पंद्रह रुपए की, डी बीस रुपए की। तो कृष्णन ने कितने की शर्त लगाई थी? कृष्णन ने बी दस रुपए की शर्त लगाई थी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके एल्बम में अधिक टिकट था? ए नागराजन के, बी राजप्पा के, सी दोनों के, डी किसी के नहीं। नागराजन का तो एल्बम सुंदर था, उसके अंदर इतने टिकट नहीं थे। टिकट किसके पास ज़्यादा थे? राजप्पा के पास ज़्यादा थे। तो इसका राइट आंसर क्या है? Option B. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, लड़के क्या करके खुश होते थे? इसके ऑप्शन से ए एल्बम को छूकर, बी एल्बम को देखकर, सी एल्बम को अपने घर ले जाकर, डी नागराजन को देखकर। तो लड़के किस बात से खुश हो जाते थे? एल्बम को देखकर ही खुश हो जाते थे, तो क्योंकि नागराजन उनको छूने तो देता नहीं था, दूर से बस दिखाता था। तो ऑप्शन बी क्या है? राइट है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, स्कूल में सबसे बड़ा एल्बम किसका था? ए राजप्पा का, बी नागराजन का, सी बच्चों का, डी उपयुक्त सभी। तो स्कूल में सबसे बड़ा एल्बम जो था वो राजप्पा का ही था। तो ऑप्शन ए क्या होगा? राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजप्पा क्यों कूद रहा था? इसके ऑप्शन से ए मित्रों द्वारा उसकी और उसके एल्बम की उपेक्षा, बी एल्बम खो जाने के कारण, सी नागराजन द्वारा किया गया अपमान, डी एल्बम में अच्छे टिकट ना होना। तो राजप्पा क्यों कूद रहा था? क्योंकि उसके एल्बम को कोई नहीं देख रहा था और कोई उस पहले उसके चारों तरफ लोग, बच्चे जो हैं, लड़के हैं, चारों तरफ उसके घुमा करते थे, लेकिन जब से नागराज का एल्बम आया तब से उसको कोई नहीं पूछता था। तो वो क्यों कूद रहा था? ऑप्शन ए राइट होगा, मित्रों द्वारा उसकी और उसके एल्बम की उपेक्षा हो रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, राजप्पा ने टिकट किस प्रकार जमा किए थे? इसके ऑप्शन से ए दूसरों से मांगकर, बी जैसे मधुमक्खी शहद जमा करती है, सी जैसे पक्षी घोंसला बनाते हैं, डी जैसे चींटी भोजन इकट्ठा करती है। तो नागरा राजप्पा ने कैसे अपने टिकट जमा किए थे? इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन बी जैसे मधुमक्खी शहद जमा करती है। मतलब वो टिकट पाने के लिए बहुत दूर दूर तक जाता था और वो टिकट जमा करता था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मेज पर से चाबी किसने ढूंढ निकाली? इसके ऑप्शन से ए कामाक्षी ने, बी राजप्पा ने, सी नागराजन ने, डी मीनाक्षी ने। तो मेज पर से चाबी किसने निकाली थी? राजप्पा ने निकाली थी, क्योंकि वो उसका जो है एल्बम चोरी कर रहा था। तो राइट आंसर क्या है? Option B. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, रात के समय राजप्पा क्या करता था? इसके ऑप्शन से ए लेट जाता था, बी ट्रंक खोलता था, सी एल्बम निकाल कर देखता था, डी उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या है? राइट आंसर ऑप्शन डी है, वो उपयुक्त सभी करता था, लेट जाता था, ट्रंक खोलता था, एल्बम निकाल कर देखता था। तो ऑप्शन डी क्या होगा? राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पच्चीस रुपये यहाँ पच्चीस विशेष्य का कौन सा भेद है? तो इसके ऑप्शन से ए गुणवाचक, बी परिमा परिमाणवाचक, सी संख्यावाचक और डी सार्वनामिक। तो यहाँ पे पच्चीस रुपए की बात हो रही है, पच्चीस रुपए की बात हो रही है मतलब संख्या की बात हो रही है। तो ऑप्शन सी क्या होगा? सही होगा, संख्यावाचक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कृष्णा ने राजप्पा को क्या कहा था? इसके ऑप्शन हैं ए ईर्ष्यालु, बी घमंडी, सी दयावान, डी इनमें से कोई नहीं। तो कृष्णन ने राजप्पा को क्या कहा था? ईर्ष्यालु कहा था। तो ऑप्शन ए क्या होगा? राइट होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागराजन का एल्बम कैसा था? तो इसका ऑप्शन है ए बहुत अच्छा, बी बहुत खराब, सी बहुत टिकटों वाला, डी रद्दी। तो नागराजन का जो एल्बम था उसका फ्रंट था वो बहुत ही अच्छा था। तो इसका ऑप्शन ए क्या होगा? राइट होगा। अब हम देखते हैं नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, टिकट एल्बम पाठ के लेखक कौन है? इसके ऑप्शन है A Sundara Ramaswamy, B Bhagwat Sharan Upadhyay, C Jaya Vivek, D Anubandhopadhyay. Option A क्या होगा? राइट। टिकट एल्बम के लेखक कौन है? सुंदरा रामस्वामी जी। यहाँ पर सारे एमसीक्यू क्वेश्चन खत्म होते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसके क्वेश्चन आंसर के साथ। Bye bye students.